नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? रात के नौ बज चुके हैं और मैं आपका मित्र, मैं आपका साथी, मैं आपका सहपाठी हिमांशु सूर्यकांत TRIPATHI आप सभी मित्रों का, आप सभी स्वजनों, आप सभी सहपाठियों का फिर से हार्दिक स्वागत करने के लिए उपस्थित हो गया हूं। खास करके कहां पर, तो आप सभी नए विद्यार्थियों को बता दूं, पिछले दिनों से यानी बीते कुछ दिनों पहले हम लोगों ने स्टार्ट किया है ghatna chakra purvavlokan की बुक से, Adhunik bharat ka itihas की बुक से, यानी आधुनिक भारत के इतिहास को कवर कराने की एक सीरीज स्टार्ट की है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से। लगभग उसमें आप देख रहे होंगे आज उनतालीसवां लेक्चर है ये, उसके उससे जुड़ा हुआ, और ये नियमित लेक्चर यानी आप वीडियो अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या जाना है आपको, आप चले जाइएगा प्लेलिस्ट पर, और प्लेलिस्ट में आपको इकट्ठा आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी, उनतालीस के उनतालीस सेशन आपको मिल जाएंगे। मैंने कहा अगर आप इच्छुक हैं बुक समरी के लिए, अगर आप शौकीन हैं किताब पढ़ने के, आपके पास किताब नहीं है या कोई और कारण है जिस वजह से आपके साथ में किताब समय नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, रिवीजन के लिए फ़ोन का सहारा, और फ़ोन से अगर पढ़ते हैं तो फ़ोन के सहारे से आप अपनी बुक को कवर कर सकते हैं यहाँ आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़कर। साथियों, अब भी अगर आपने यूट्यूब वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, अपनी उपस्थिति नहीं दर्ज कराए हैं तो कमेंट करिए, लाइव चैट में अपनी उपस्थिति दर्ज कराइए। दूसरा, अगर आप <clears throat> चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे का सेशन, आगे का जो भी तीस मिनट पैंतालीस मिनट सेशन होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जैसे कि रोज रहता है, ठीक है ना। सबसे पहले आप सभी साथियों का, अबू, नंदिनी, <clears throat> दिव्यांशु, ब्रजेश, प्रदीप पांडे, माही निरंकारी, साक्षी वर्मा, शिखा वर्मा, रितु और बाकी जितने और साथी देख रहे हैं, पीएम मोदी, अन्य जितने साथी देख रहे हैं, दीपक तिवारी जी, बहुत बहुत स्वागत है। <laughs> चलिए ठीक है ना, बाकी और जितने साथी देख रहे हैं सारे लोग नियमित बने रहिए। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। ये कुछ चित्र देख रहे होंगे साथियों, आज के टॉपिक जो रखा गया है कैबिनेट मिशन प्लान का, आप सारे लोग जानते हैं आधुनिक भारत के इतिहास में भारत के स्वतंत्रता के संग्राम के लिए जो महत्वपूर्ण आंदोलन है उसमें कैबिनेट मिशन का बड़ा ही रोल है। क्यों? क्योंकि कैबिनेट मिशन प्लान के बाद ही निर्धारित हो पाएगा भारत की आज़ादी, भारत के लिए संविधान सभा, भारत के लिए संविधान का निर्माण, ये सारी बातें। ये चित्र आप देख रहे होंगे, ये उसी दौर का है, उसी समय से जुड़ा हुआ चित्र है, ये कैबिनेट मिशन के सदस्यों से ही जुड़ा हुआ, जिसके विषय में इसके आगे हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। साथियों चलिए, ये भी चित्र आपको दिख रहा होगा, सबसे सामने आपको दिख रहे होंगे एक चित्र, मैं भी पहचानता हूं इनको, ये है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब, इनके बगल में उनका नाम क्या है, उनका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब, उधर जिन्ना साहब हैं, और इधर पीछे देख रहे होंगे राजेंद्र प्रसाद जी के, यानी ऐसे कई नाम आपको, मुझे लगता है सारे तो मुझे याद ही नहीं, लेकिन दो तीन नाम मुझे भी चित्र में दिख रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं साथियों बिना समय बर्बाद किए आज के सेशन को। मैंने कहा दो तीन दिन से मैं बहुत ज़्यादा आप लोगों का नाम नहीं लेता हूं, उसका कारण यही है क्योंकि आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज हम लोगों की कंप्लीट होने वाली है, खास करके अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से।
तो मैं चाहता हूं कि दो एक दिन का, चूंकि इस समय शादी ब्याह का भी सीजन खूब चल रहा है, तो कभी आप व्यस्तता हो सकती, कभी मेरी व्यस्तता हो सकती है, लेकिन अगर मैं फालतू बात करूंगा तो सेशन आपका छूट जाएगा। तो मेरा टारगेट ये है लास्ट के जो दो एक टॉपिक बचे हैं वो भी हम लोग कवर कर लें, और उसके बाद में जो भारत में यूरोपियों का कंपनी का आगमन, ऐसे करके दो तीन टॉपिक जो बचे हैं वो भी हम कवर कर लें, और हमारा Adhunik bharat ka itihas पूरी तरह से हो जाए कवर। जब भी आपको पढ़ना हो इसको, यानी जब भी आपको लगे कि आपके पास बुक नहीं है या आपने अगर मान लीजिए सेशन पढ़ा है और आपको आवश्यकता है रिवीजन की, चुपचाप आप क्या करिए, वीडियो को डाउनलोड किए रहिए, खाना बनाते समय, खाते समय, कुछ काम करते समय प्ले कर लीजिए, रंग से सुनते रहिए आप लोग, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं किसकी साथियों, लिखा है कैबिनेट मिशन योजना के विषय में, यानी एक प्रकार का ये योजना रही है कैबिनेट मिशन की, और ये आई थी किस वर्ष में, यानी ये वर्ष की संबंधित है 1946 से। आपके वनडे एग्जाम के यानी बेसिक एग्जाम के अभ्यर्थी हैं तो वहां भी ऐसे डायरेक्ट कुछ पूछ लेगा, कैबिनेट मिशन योजना किस वर्ष की है, 46, 47, 48 या फिर 50, तो आप उत्तर दे दीजिए सर 1946 की। ठीक बात है ना। आगे आते हैं, यहाँ नोट्स में हम लोग पढ़ते हैं, सारे लोग लगातार मेरे साथ पढ़िएगा। मैंने कहा ये उन लोगों के लिए भी है जो विद्यार्थी हैं, यानी जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। ये सेशन उनके लिए भी है जो भारतीय हैं, भारतीय इतिहास में रुचि रखते हैं। क्यों? बड़ा आसान है, आपको पहले से कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है, आपके लिए आवश्यकता है मेरे साथ थोड़ा सा आप कंटेंट पढ़िए, उसके बाद में उसी से रिलेटेड आप क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए। बड़ा आसान, आप सबको याद हो जाने वाला है। तो मैंने कहा आपके जानने वाले जरूरी नहीं केवल परीक्षा देनी हो तभी वो पढ़ सकते हैं, जो भी लोग हों उनको आप शेयर करिए, परिवार के लोगों को बताइए कि नहीं भैया जानना चाहिए कैसे भारत देश अपना आज़ाद हुआ है, क्या परिस्थितियां थी। हम्म, तो यहां देखिए बात कर रहा है ब्रिटेन की, ये ब्रिटेन की बात कर रहा है। यहाँ पर 26 जुलाई 1945 को एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है एटली, यानी प्रधानमंत्री वहां के, इनके नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने क्या किया, सत्ता ग्रहण की। यानी कहने का अर्थ होगा कि पैंतालीस, 26 जुलाई 1945 में जो चुनाव हो रहा है वहां पर, उसके बाद क्या हुआ, वहां पर प्रधानमंत्री बन रहे हैं एटली, यानी पीएम एटली बन रहे हैं वहां के प्रधानमंत्री। अब बात कर रहे हैं क्या, नौसेना का विद्रोह उसी समय हुआ था। याद करिए कल के क्वेश्चन में एक कोर्ट का क्वेश्चन आया था जिसमें शिमला सम्मेलन, वेवेल प्लान, उसके बाद में नौसेना विद्रोह, ऐसे करके तीन चार नाम आपको मिला था, तो आपने इसका उत्तर दिया था। वैसे कह रहा है नौसेना विद्रोह के बाद फरवरी 1946 में क्या हुआ, यानी उसी बात द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उसके बाद क्या हो रहा है, भारत सचिव जिनका नाम था डॉक्टर पैथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया। यानी कहने का अर्थ ये था, मांग भी भारत में थी कि भारत में संविधान सभा का निर्माण हो और तमाम सारे नियम कानून भारत के लिए हो, भारत के पक्ष में हो। तो जो वहाँ उस समय 1800 याद होगा 1858 में एक पद बनाया गया था जिसका नाम था भारत सचिव। तो तत्कालीन यानी 45 के बाद 46 के समय में जो भारत सचिव थे वे थे पैथिक लॉरेंस। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने एक शिष्टमंडल, शिष्टमंडल का अर्थ होगा यानी दो तीन लोगों का एक प्रकार का टीम या ग्रुप, जिसको भेजने का क्या किया, क्या किया, जो भेजने का निर्णय लिया कहाँ पर, भारत, कि जाएं और भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए काम करें, ठीक है ना। अच्छा, बात हो रही किसकी? कैबिनेट मिशन क्या कर रहा है? 24 मार्च 1946 को भारत, ये कंटेंट सबसे जरूरी कि कैबिनेट मिशन प्लान दिल्ली कब आया या भारत कब आया, तो भारत में पहली बार आ रहा है दिल्ली में। और दूसरी चीज आप कह रहे हैं कि कब आया, तो 24 मार्च 1946 को, याद करे रहिएगा। बात कर रहा है किसकी, यानी उस समय भारत मंत्री हुआ करते थे जिनका नाम था पैथिक लॉरेंस, आप याद करे रहिएगा। भारत सचिव या भारत मंत्री ये पद ही हुआ करता था, है ना। <clears throat> तो इसके अध्यक्ष बनाए गए किसके? कैबिनेट मिशन। पूछा जाता है कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे, तो याद करे रहिएगा सर कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे पैथिक लॉरेंस। दो अन्य सदस्य थे, कौन कौन थे? एक व्यक्ति थे उनका नाम था एबी अलेक्जेंडर और दूसरे व्यक्ति थे उनका नाम था स्टेफोर्ड क्रिप्स। अब स्टेफोर्ड क्रिप्स जो थे ये अध्यक्ष थे किसके? बोर्ड ऑफ ट्रेड के, जबकि नौसेना मंत्री थे उनका नाम एबी अलेक्जेंडर। मैंने कहा अगर पीसीएस का एग्जाम देने जा रहे हैं या पर एग्जाम कोई सा भी देने जा रहे हैं सीजीएल स्तर तक का, तो वहां इनके विषय में ये बातें भी जाने रहिएगा, नौसेना मंत्री, बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष, ये सारी चीजें। लेकिन अगर आप बेसिक एग्जाम देने जा रहे हैं तो सबसे पहला प्रश्न, कैबिनेट मिशन किस वर्ष भारत आया, भारत में कहां पहली बार आया, इन सदस्यों का नाम, इसका अध्यक्ष कौन था, ये तीन चार पांच बातें जो बहुत पूछी जाती है बेसिक एग्जाम्स में। कैबिनेट मिशन ने क्या कहा? कहा भैया कि त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था की सुझाव का सुझाव दिया इसने। बात क्या हो रही है, इसने कहा कि प्रांत जो हैं ये छोटे और बड़े गुट बनाने का इनको अधिकार है। किसको? प्रांतों को। ये पुष्टि कर दी इसने। प्रांतों को आबादशाह तीन श्रेणियों में विभक्त किया है, यानी कह रहे हैं छोटे बड़े आदि करके तीन श्रेणियों में इन्होंने विभक्त कर दिया। विभक्त करने की बात की। अब कह रहे हैं 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन क्या कर रहा है, अपने प्रस्तावों की घोषणा कर रहा है। यानी कहने का अर्थ है जो कैबिनेट मिशन आया, याद करिए उसको काम करना था संवैधानिक सुधारों पर, तो जाहिर सी बात है वो आया, उसने परिचर्चा की यहाँ पर, और उसके बाद में उसने क्या किया, अपना प्रस्ताव रखा सबके सामने कि हम क्या क्या करवाएंगे, यानी इसके हम प्रस्ताव दे रहे हैं कि आप क्या इससे सहमत हैं, क्या आपको अच्छा लग रहा है ये चीज़ें अगर हम करें तो। तो उसी में नाम लिख रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि कूट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे अभी आपसे कि भारत की एकता बनाई रखी जाए, ये कौन कह रहा है? कैबिनेट मिशन प्लान जो पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में या अध्यक्षता में भारत आ रहा है। दूसरा उसने कहा कि मुस्लिम लीग ने जो पाकिस्तान की मांग की थी उसको इन्होंने ठुकरा दिया, कहा पाकिस्तान वाकिस्तान कुछ नहीं, भारत अकेले देश। इसने कहा भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत होगा और देसी रियासतें ये शामिल होंगी। अब देखिए तीन पॉइंट ये हो गया, याद करे रहिए, यानी भारत की एकता की बात की गई, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग को जो किया गया था उसको ठुकरा दिया इसने, कोई बात नहीं देश नया बनने की। और तीसरा भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत होंगे और देसी रियासतें होंगी। आगे संविधान निर्मात्री संस्था या संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाएगा। यह भी चौथा हो रहा है, चार नंबर पे हो रहा है। अब देखिए अगले पे आते हैं, यानी चार पॉइंट हो गए ये।
किसके लिए? जो प्रस्ताव रख रही कैबिनेट मिशन, किसके सामने? भारतीयों के सामने। ठीक बात है ना, याद करे रहिएगा। अच्छा, ध्यान करे रहिएगा, आगे इस पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैंने कहा बहुत रटने की आवश्यकता, बहुत लिखने की आवश्यकता नहीं है, इसको ध्यान करे रहिए, ठीक बात है ना, क्योंकि बेसिक एग्जाम के अभ्यर्थी हैं आप, तो वहां ये पूछा नहीं जाएगा इस तरीके से, वहां केवल अपर क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, मेन मेन कंटेंट पूछे जाते हैं। लेकिन पीसीएस का देने जा रहे हैं तो जानते रहिए। कैबिनेट मिशन 1946 ने वायसराय की एग्जीक्यूटिव, यानी आप जानते हैं वायसराय की जो कार्यकारिणी हुआ करती थी उसकी बात कर रहा है, कह रहा है कि ये फिर से इनका पुनर्गठन करेगा, यानी इस काउंसिल का फिर से पुनर्गठन करेगा वायसराय कार्यकारिणी का। अंतरिम सरकार के गठन का सुझाव इसने दिया और इसने कहा जिसमें वॉर मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय सदस्यों द्वारा धारण किए जाने थे। यानी कहने का अर्थ हो गया कि भारतीयों को पहली बार ऐसी विशेष शक्ति मिल रही है कि यानी जितने सदस्य इसमें शामिल होंगे गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में या वायसराय की कार्यकारिणी में, ये स, ये सारे सदस्य भारतीयों के द्वारा ही निर्धारित किए जाएंगे। ठीक बात है ना। आगे कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में गांधी जी, देखिए अब ये बड़ी अच्छी योजना थी, इस वजह से गांधी जी पूरी तरह से इससे क्या थे, पक्ष में हो गए। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिनसे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती थी। आई बात ध्यान में, यानी बड़ी अच्छी योजना मानी गई। चूंकि देख रहे हैं आप लोग सीधी सीधी बात, पहली विधि तो देश विभाजन की बात नहीं की गई है, भारतीय संघ की बात की गई है, संविधान निर्माण की बात की गई है, ठीक बात है ना, ये सारी बातें हैं, ठीक है ना। अच्छा, मौलाना आजाद साहब उस समय कैबिनेट मिशन के समय क्या हुआ करते थे, भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष। याद होगा 40 से लेकर 1946 तक लगातार ये बने रहे थे अध्यक्ष इसके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। साथियों मैं फिर कह रहा हूं आपसे कि ये कंटेंट उन लोगों के लिए भी है जो किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, यानी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में हैं, उनके लिए भी विशेष है जो भारतीय हैं और भारतीय इतिहास से रुचि रखने वाले, यानी आपके परिवार के अगर छोटे बच्चे भी आपके आपसे आपके आसपास हैं तो उनको आप देखिएगा, उनको इतिहास के विषय में बहुत जानकारी होती नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है, उनको कोई पुरानी जानकारी इसमें ली ही नहीं जाती है। मैंने कहा हम लोग साथ में जैसे आप पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, वैसे ही आपको कंटेंट पढ़ना है साथ में, उसको भी बुलाइए, प्रेरित करिए, और दूसरा उसी के बाद क्वेश्चन आंसर दे दीजिए। क्यों? लाभ ये होगा कि जितना देख रहे हैं उतना तो अपने छोटे भाई बहनों को या अपने बड़े लोगों, परिवार के लोगों को बताने से लाभ ये होगा कि उनको अगर नहीं पता है तो पता होगा। दूसरी चीज, छोटे हैं अगर तो जाहिर सी बात आगे चलकर वो पढ़ेंगे ही, उससे पहले कम से कम इतनी बेसिक उनको जानकारी रहे कि आप उनसे बातचीत इस विषय में कर पाएं। समझ रहे हैं ना? यानी आप अपने परिवार में बड़े हैं तो आपका दायित्व है, आप छोटे हैं तब भी आपका दायित्व है कि भारतीय इतिहास को या चीज़ों को अपने मम्मी पापा या परिवार के अन्य लोग भी जानते रहें, ताकि कभी पब्लिकली अगर मान लीजिए उस पर बात करनी हो, डिबेट करनी हो, बात विवाद करना हो, तो कम से कम आप अपनी बात रख तो पाएँ कि हाँ मैंने ये पढ़ा था।
साथियों स्टार्ट करते हैं प्रश्न कोष को। पहला प्रश्न लिखा हुआ है, बुला लीजिए सभी साथियों को। बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? एटली के द्वारा, स्टेफोर्ड क्रिप्स के द्वारा, सर पी लॉरेंस के द्वारा या फिर क्लेमेंट एटली के द्वारा? पूछ रहा है कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता। बड़ा आसान प्रश्न है, देख लीजिए भाई, सबसे आसान प्रश्न पहला वाला आपसे पूछा गया। पूछ रहा है अध्यक्षता के विषय में कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो याद करिए कौन कर रहा है भाई। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सर, इन्हीं का नाम था क्या? इनका नाम था सर पैथिक लॉरेंस, यानी पैथिक लॉरेंस नाम के व्यक्ति क्या बने थे, इसके अध्यक्ष बने थे। ठीक बात है ना। याद होगा कि यही भारत सचिव, यानी इनके विषय में याद होगा, ये तत्कालीन समय में एक पद जो था भारत सचिव का या भारत मंत्री का, ये यही हुआ करते थे। इनका नाम क्या था? इनका नाम था पी लॉरेंस या पैथिक लॉरेंस। तो आप जानते रहिएगा पैथिक लॉरेंस केवल और केवल कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष ही नहीं थे, ये एक पद और धारण किए हुए थे उस समय जिसका नाम था भारत मंत्री का, याद किए रहिएगा। जबकि एटली, जो क्लीमेंट एटली थे, वो क्या थे? वो हुआ करते थे उस समय ब्रिटेन के तत्कालीन प्रधानमंत्री। ठीक बात है ना। अगले क्वेश्चन पे देखिए, यहाँ तमाम सारी बातें ली गई हैं, आप तिथि याद करे रहिएगा यहाँ कि जब एटली क्या बन रहे हैं, एटली की सरकार बन रही है तो 26 जुलाई 45 को एटली के नेतृत्व में यहाँ सरकार बन रही है। 19 फरवरी 1946 को भारत सचिव जो पैथिक लॉरेंस है, ये क्या कर रहे हैं, संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय ले रहे हैं। कहाँ भेजने के लिए? भारत। तो कै तारीख को भारत आया? तो 24 मार्च 1946 को, याद करे रहिएगा ये भी। ठीक बात है। ये आपका हो रहा है दिल्ली में पहली बार, यानी भारत मंत्री पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष, दो अन्य सदस्य स्टेफोर्ड क्रिप्स और एबी अलेक्जेंडर, जो कि जल सेना मंत्री थे, जल नौसेना मंत्री थे आपके एबी अलेक्जेंडर। अगले क्वेश्चन पे आते लिखा है 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था? पीसीएस प्री के एग्जाम का क्वेश्चन है, सारे लोग इसका उत्तर दे ले जाएंगे। क्या हो जाएगा इसका उत्तर भाई? इसका उत्तर हो जाएगा sir Pethick Lawrence. Pethick Lawrence उस समय क्या थे? भारत मंत्री हुआ करते थे। और ये आया कब था? तो 24 मार्च को 1946 को ये दिल्ली आया था। कौन चीज? कैबिनेट मिशन प्लान। ठीक बात है ना। यानी इस कैबिनेट मिशन में एक अध्यक्ष व दो अन्य सदस्य थे। ठीक बात है ना, याद करे रही। मैंने कहा बार बार अगर इन चीजों को सुनते रहेंगे तो जाहिर सी बात है आपको चीजें रट जाएंगी इसके लास्ट तक। जितने भी बच्चे इस सेशन को देख रहे हैं, यानी 6 7 8 9 10 11 12 की तैयारी करने वाले, पढ़ने वाले विद्यार्थी भी, तो मैंने कहा उनके लिए भी बहुत अच्छी बात है जो आप इसके साथ में जुड़े हैं। इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? Pethick Lawrence, Wavell, Stafford Cripps या एबी अलेक्जेंडर, या उपयुक्त में से कोई नहीं, या उपयुक्त में से एक से अधिक। बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है 3 नंबर, उत्तर इसका जल्दी दीजिएगा। कह रहा है सदस्य नहीं थे, तो इसका मतलब कौन कौन था? पैथिक लॉरेंस तो अध्यक्ष ही थे, स्टैफोर्ड क्रिप्स भी सदस्य थे और ए बी अलेक्जेंडर भी सदस्य थे। तो कौन नहीं था? वेवेल नहीं था। याद होगा आपको, वेवेल से संबंधित मामला 1945 का हो रहा है, तो आपके लिए क्या होगा? यही हो जाएगा गलत। ठीक बात है ना? तो बी वाला ऑप्शन इसका हो जाएगा, यानी यही सदस्य नहीं थे, इसका ऑप्शन बी वाला सही हो जाएगा। अगले पे आते हैं, निम्नलिखित में से किसने 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था? बड़ा आसान प्रश्न, देख के ही लग रहा होगा और बता भी ले जाएंगे सर। 1946 में कैबिनेट मिशन की बात करें तो याद करिए 24 मार्च को आया था 1946 में ये, और इसमें एक प्लस दो अन्य यानी एक अध्यक्ष दो अन्य सदस्य, और एक का नाम क्या था? इनका नाम था पी लॉरेंस या पैथिक लॉरेंस नाम के व्यक्ति। ये क्या हुआ करते थे? ये भारत मंत्री या भारत सचिव हुआ करते थे उस समय। ठीक बात है ना? अगले क्वेश्चन पे आते हैं साथियों, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए हमारे साथ। लिखा हुआ है ये, लिखा हुआ है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन भारत आया था? Cabinet mission, Cripps mission, Wavell plan या फिर साइमन कमीशन। इसका उत्तर देना है। लोअर पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा सर बी वाला, कैबिनेट मिशन आया था द्वितीय विश्व विश्व युद्ध के बाद। याद है आपको सारे लोगों को? यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 19 फरवरी का नाम याद होगा, 19 फरवरी को ही घोषणा कर रहे हैं 1946 में। कौन? ये पैथिक लॉरेंस कह रहे हैं कि जाएगा एक ठो शिष्टमंडल भारत, किस चीज़ के लिए? संवैधानिक सुधारों के लिए। ठीक बात। देखिए हम इतनी बार चीज़ों की चर्चा कर रहे हैं तो जितने कक्षा छः सात आठ वाले विद्यार्थी भी देख रहे हैं सेशन में, सेशन को, उनको भी चीज़ें बड़ी आसानी से याद हो जाती होंगी। और आपका काम क्या है? पढ़िए और पढ़ने के बाद अपने परिवार में आपस में चर्चा करिए या अपने मित्र मंडली से चर्चा करिए, तो इससे क्या होगा, वो चीज़ें आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। अगले क्वेश्चन पे, भारत के लिए एक त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था का प्रस्ताव किया था नेहरू समिति ने, क्रिप्स मिशन ने, साइमन कमीशन ने या फिर कैबिनेट मिशन ने। पी एस सी यानी यूपीपीएससी यानी आयोग के एग्जाम में पूछा गया जीआईसी में, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा सर डी वाला, यानी त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था की बात किसने की थी? कैबिनेट मिशन ने की थी ना। अगले क्वेश्चन पे आइए। <clears throat> देखिए यहाँ तमाम सारी बातें क्रिप्स के विषय में लिखा है कि ये क्या थे, बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष थे और पैथिक लॉरेंस भारत सचिव हुआ करते थे, ए बी अलेक्जेंडर उस समय नौसेना मंत्री हुआ करते थे, ठीक है ना। इसने प्रांतों के छोटे बड़े गुट बनाने के अधिकार की पुष्टि की थी और प्रांतों को आबासा यानी तीन श्रेणियों में विभाजित करने की बात की थी। मार्च 1946 में भारत पहुंचा था, भारत के दिल्ली पहुंचा था मार्च में 1946 में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। बीपीएससी के एग्जाम का यह भी क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा भाई? बड़ा आसान प्रश्न है, इसका उत्तर कौन सा हो जाएगा भाई? हम मुझे लगता है ये थे, ये भी थे, ये भी थे, तो कौन नहीं था? रैमजे मैकडोनाल्ड। याद करिए ये सांप्रदायिक पंचाट वाले व्यक्ति हैं, याद होगा आपको 1932 जो गोलमेज सम्मेलन हो रहा है उसके बाद की बात हो रही है, तो इन्होंने सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की थी ना।
जिसके बाद पूना समझौता आपको याद होगा, किसके किसके साथ बीच में हुआ था पूना समझौता हुआ था आपके, उनका नाम क्या था भाई, उनका नाम था डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के साथ में, और दूसरे व्यक्ति थे उनका नाम था, उनका नाम था महात्मा गांधी। दोनों लोगों के साथ में 1932 में सांप्रदायिक पंचाट के विषय में समझौता यानी पूना समझौता हुआ था इसी के वजह से, ठीक है ना। अगले पे आते हैं, तो इसका उत्तर आपने बता दिया सर बी वाला ऑप्शन। अगले क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन पे 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था। लिखा है इसका सदस्य कौन नहीं था? A B Alexander, Lord Amery, Pethick Lawrence, Stafford Cripps. बड़ा आसान, ये भी बता ले जाएंगे। क्या हो जाएगा इसका उत्तर? इसका उत्तर हो जाएगा सर डी वाला ऑप्शन, या लॉर्ड एमरी नाम का कोई व्यक्ति इसमें नहीं था। क्यों? क्योंकि एक अध्यक्ष और दो अन्य सदस्य थे। तो एक अध्यक्ष थे पैथिक लॉरेंस भारत सचिव, और दो सदस्य यानी ए बी अलेक्जेंडर और स्टेफोर्ड क्रिप्स। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है यहाँ, लिखा कैबिनेट मिशन का सदस्य कौन नहीं था? ये भी आपका पीसीएस के मेंस में पूछा गया क्वेश्चन है। John Simon, A B Alexander, Pethick Lawrence या फिर स्टेफोर्ड क्रिप्स। उत्तर दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा भाई? इसका उत्तर हो जाएगा ये भी थे, ये भी थे और ये भी थे। तो कौन नहीं थे? जॉन साइमन, यानी इनसे जुड़ा हुआ 1927 का मामला है साइमन कमीशन का, ठीक बात है ना। याद होगा साइमन के कमीशन के विषय में साइमन गो बैक का नारा दे रहे हैं। जैसे ये भारत में आया साइमन कमीशन, उसी के बाद साइमन गो बैक का नारा चल रहा है भारत में और इसका विरोध हो रहा है, जिसके समय में लाला लाजपत राय जी के विषय में याद होगा आपको, लाला लाजपत राय को लाठियों के प्रहार की वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक बात है ना। यानी साइमन कमीशन से मामले से ही, और यहाँ साइमन कमीशन 1927 में क्या हुआ था, गठित हुआ था, जबकि 1928 में क्या आया था, ये भारत के मुंबई पहुंचा था। याद होगा, ये सारी चीज़ें आपको पिछले वाले सेशन से ही याद हो चुकी हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो फिर आसान प्रश्न है, आप लोग बता ले जाएंगे। एक नाम कौन सा? विलियम वुड का नाम, यानी वुड के विषय में अठारह सौ चौवन का नाम याद होगा, वुड डिस्पैच के विषय में, तो ये उससे जुड़े हुए थे। भारतीय शिक्षा के विषय में एक एक चार्टर आया था या कहेंगे एक प्रकार का पत्र आया था, <clears throat> तो ये वुड उससे जुड़े हुए व्यक्ति थे। तो ये आपका ये वाला ऑप्शन हो जाएगा इसका सही, यानी कि यही इसके सदस्य नहीं थे, बाकी तीन। अब देखिए, आप, मैं कह रहा हूं आप किसी बेसिक एग्जाम के अभ्यर्थी हैं, तो मैंने कहा इतनी बार आप कैबिनेट मिशन, आप ये कतई मत सोचिएगा सर बार बार यही क्वेश्चन मिल रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आप बेसिक पुलिस स्तर के एग्जाम के, एसएससी एमटीएस स्तर का एग्जाम, कोई सा भी आप एग्जाम दे रहे हैं, बल्कि सीजीएल यूपीपीसीएस का स्तर का भी, तो आप देखिएगा ज़्यादातर क्वेश्चन आपको यही सब मिलते हैं कि कौन कौन सदस्य था, कौन अध्यक्ष था, कब आया, कहाँ आया, कब गठित हुआ, है ना, प्रधानमंत्री उस समय कौन हुए थे। तो ये बार बार पूछेंगे तभी तो आपको रटेगा। और मैंने कहा ये सेशन केवल उन्हीं के लिए नहीं जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, ये उनके लिए भी है जो केवल भारतीय इतिहास में रुचि रखते हैं, खास करके चाहे जो हो, चाहे बालक वर्ग हो, बालिका वर्ग, चाहे छोटी कक्षा के विद्यार्थी हो, चाहे बड़ी कक्षा के हों, ठीक बात है ना।
इसका प्रस्ताव मई में आया था। अभी भी भारत को विभाजन मुक्त करने की आकांक्षा थी, जिसका ब्रिटिश प्रांतों से मिलकर बने एक संघीय राज्य का स्वरूप होना था। उपयुक्त उद्धरण का संबंध है किससे? साइमन कमीशन से, गांधी इरविन पैक्ट से, क्रिप्स मिशन से या कैबिनेट मिशन। अब हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं किसकी बात? कैबिनेट मिशन की। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर डी वाला ही हो जाएगा, कैबिनेट मिशन ही। ठीक बात है ना। देखिए यहाँ क्या दे रहा है, डी वाला ऑप्शन ही दे रहा है। इसका प्रस्ताव मई में आया। देखिए यहाँ व्याख्या के दे रहा है 16 मई 1946 की बात। अच्छा देखिए घोषणा की बात कर रहा है, 16 मई 1946 को ही इसने क्या किया था, अपने प्रस्तावों की घोषणा, जिसमें भारत की एकता की बात की गई थी, पाकिस्तान की मांग को ठुकराने की बात की गई थी, भारत का भारत एक संघ होगा, ब्रिटिश प्रांत देशी रियासतें शामिल होगी। और आगे लिखा है संविधान निर्मात्री जो संस्था होगी उसके निर्माण में सभा का जो गठन होगा वो प्रांतीय विधानसभाओं और देशी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाएगा। तो ये चारों बातें रखी गई थी किससे, तो कैबिनेट मिशन से। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कैबिनेट मिशन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सच सही नहीं है? पूछ रहा है प्रांतीय समूहीकरण, भारतीय सदस्यों द्वारा अंतरिम मंत्रिमंडल, पाकिस्तान की स्वीकृति या फिर संविधान निर्माण का अधिकार। पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है। तो मुझे लगता है बता ले जाएंगे, क्यों? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो इसका उत्तर क्या होगा सर? प्रांतीय समूहीकरण की बात तो की थी, अंतरिम मंत्रिमंडल की भी बात की थी, संविधान निर्माण का भी अधिकार दिया गया था, कौन सा नहीं था? सी वाला, पाकिस्तान की अस्वीकृति यानी स्वीकृति को स्वीकार कर दिया गया था ना, तो सी वाला ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन कि पाकिस्तान की मांग को ठुकरा दिया गया था इसमें। अगले क्वेश्चन पे आते हैं भाई। अगले क्वेश्चन पे यहाँ लिखा हुआ है किसने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पुनर्गठन का सुझाव दिया था, जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय नेताओं द्वारा धारण किए जाने थे। आईएएस के एग्जाम में 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है, जल्दी बताओ भाई जितने लोग देख रहे हैं, नंदिनी कला सिंह, अबू, दिव्यांशु, ब्रजेश और बाकी दीपक तिवारी <clears throat> दीपक तिवारी, रितु, अंबुज, विक्रांत सिंह, जो भी लोग देख रहे हैं, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा सर कैबिनेट मिशन 1946। चलिए ये भी आपका उत्तर सही निकल गया, तेरह वाले का डी। ऐसे ही लगातार आप लोग बने रहिए। मैंने क्या कहा था? मैंने कहा था साथियों आपका दायित्व एक है, मेरा दायित्व सेशन प्रोवाइड कराने का है, आपका दायित्व है सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताने का, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेशन से जोड़ने का। ठीक बात है ना। मैंने कहा शादी ब्याह का सीजन जो भी चल रहा है, हर कार्यक्रम में आप जाते हैं तो जाते के बाद आपकी तमाम मित्रों से मुलाकात वहाँ होती होगी, तो जाहिर सी बात है जब मिलेंगे अपनी बात आप किसी को बताएंगे तब तो वो जानेगा। क्यों? क्योंकि दुनिया में बहुत मास्टर हैं, बहुत यूट्यूब चैनल हैं, बहुत ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग है, लेकिन आपको प्रेफरेंस देनी है किसको? अपने वाले के। ठीक बात है ना। यानी अपनी चीज़ों को आप नहीं बताएंगे तो कोई तीसरा आदमी कैसे बताएगा। ठीक बात है ना। जाहिर सी बात है संघर्ष का दिन है तो संघर्ष का दिन है तो आपको ही चीज़ों को बताना पड़ेगा लोगों से। ठीक बात है ना। तो आशा है आप लोग बताएंगे भी, ऐसा विश्वास है, क्योंकि मैं नहीं हूँ वहाँ पर, लेकिन आप जहाँ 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 मैं नहीं हूँ जाहिर सी बात है कि आप मेरे ही यानी मेरी ही तरह से आप वहाँ पर हैं, ये बड़ा मुझे बड़ा विश्वास है आपसे, तो आप ऐसा करेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कैबिनेट मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी इसने एक संघीय सरकार के लिए सिफारिश की थी, भारतीय न्यायालयों की शक्तियों का विस्तार किया, इसने आईसीएस में और अधिक भारतीयों के लिए उपबंध किया, पूछ रहा है कौन सा सही होगा, उत्तर देना है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। चौदह नंबर प्रश्न है आप लोगों के बीच में, सारे लोगों को इसका उत्तर क्या करना है, सारे लोगों को इसका <coughs> एक सेकंड भाई, सारे लोगों को इसका उत्तर देना है, तो जल्दी बताइए भाई, चौदह नंबर प्रश्न का उत्तर सारे लोग दीजिए। चलिए इसमें आप देख रहे होंगे, याद होगा कैबिनेट मिशन की अगर बात करी थी तो आपको याद होगा कैबिनेट मिशन की जब बात करें तो हम लोग हम लोगों ने लगभग चार की ही बात की थी, यानी चार प्रस्तावों की ही बात की थी। चार में से एक था संघीय सरकार का गठन, एक था भारत की एकता, एक था पाकिस्तान की मांग को ठुकराना और एक था संविधान निर्माण के लिए भार, भारत के जो प्रांतीय विधानसभा हैं इनके सदस्यों का शामिल होना। और ठीक बात है ना, तो ये तीन चार बातें दी गई थी कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव में, तो इसका मतलब इसका उत्तर कौन सा हो जाएगा, ए वाला राइट हो जाएगा, यानी शेष दोनों की बात इसमें की नहीं गई थी, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये देखिए तमाम सारी बातें वही सब लिखी गई हैं। ये देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका यहाँ देखिए तमाम तमाम बातें वही सब दी गई हैं जिससे पहले आप लोग पढ़ चुके हैं। अगला, कैबिनेट मिशन भारत आया था फरवरी बयालीस में, मार्च बयालीस में, वही बयालीस में या फिर अप्रैल बयालीस में। उत्तर देना एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बड़ा आसान प्रश्न, इसका उत्तर हो जाएगा सर आया था ये मार्च उन्नीस सौ बयालीस, यानी मैंने कहा था तिथि चौबीस मार्च की है, याद होगा आपको चौबीस मार्च को एक दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। तो यानी टीबी दिवस के ही दिन क्या हुआ था, ये भारत आया था कैबिनेट मिशन। जोड़ लीजिए, मैंने कहा चीजों को जोड़ के तैयार करेंगे तभी आपको याद होगा। मैंने कहा अगर आप पिछला रिवीजन नहीं करेंगे साथियों तो आपका नया वाला भूलता जाएगा। क्यों? क्योंकि अपने पास कोई ऐसा माध्यम है नहीं ऑफलाइन कि मैं आपसे डायरेक्ट पूछ सकूं, तो आपके डायरेक्ट में केवल आपकी मित्र मंडली होगी। इसी वजह से मैं बार बार कहता हूं कि आप अगर सेशन को देख रहे हैं तो आप एकदम करीबी वाले मित्र को तो जरूर दिखाइए, खास करके उनको जिनके साथ आप कमरे पर रहते हैं या जिनके साथ ज़्यादा आपकी घनिष्ठता है। क्यों? क्योंकि अगर आप अपने मित्र के साथ आप दोनों लोग अगर सेशन से जुड़े रहेंगे तो लाभ आपका ये रहेगा दोनों लोगों का कि आप मेरे हटने के बाद कोई आपके बीच में रहेगा जो आपसे चीज़ों को पूछ पाएगा। यहाँ मैं दो सौ नहीं पाँच सौ प्रश्न करा दूंगा, लेकिन अगर दोबारा आपस में आप उस पर गौर नहीं करेंगे तो ये इतने होगा कि आप पढ़ेंगे मेरे साथ, नोट्स बनाएंगे, उसके बाद चीज़ें खत्म हो जाएंगी, ठीक है ना। तो मैं नहीं चाहता हूं आपके साथ खत्म, मैं ये चाहता हूं कि आप जीएस एक बार पढ़ ले रहे हैं तो आपको सारे बेसिक क्वेश्चन रट जाएं। क्यों? आप अपनी एग्जाम देने जाते हैं तो मेन इतना ही होता है कि चीज़ों को रटा, जिसको जितनी जल्दी रट गया उतनी जल्दी फुर्सत पा जाता है, ठीक बात है ना। अगले क्वेश्चन पर देखिए, यहाँ कूट के क्वेश्चन दिए गए हैं। लिखा है कथन एक ठो दिया गया है कि उन्नीस सौ छियालीस में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। दूसरा कारण दिया गया इस वजह से क्योंकि अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल नहीं हुई थी। पूछ रहा है इसमें क्या दोनों कथन सही है या कथन कारण कथन सही है कारण सही है या कथन का कारण जो है कथन का व्याख्या कर रहा है। तो आपको दिया गया है प्रश्न सोलह नंबर प्रश्न है, उत्तर दीजिएगा इसका क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। सोलह नंबर प्रश्न का उत्तर आप लोग देखिए, पढ़िए और बोलिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, नौ और दस। देखिए भाई साथियों, आपको याद होगा <clears throat> यहाँ मुस्लिम लीग के विषय में उन्नीस सौ छियालीस में, तो जाहिर सी बात है इसने अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी, सही बात है। बाद में लिखा है छियालीस में अंतरिम सरकार जब गठित हुई तो इसमें मुस्लिम लीग क्या हुई थी, यानी मुस्लिम लीग शामिल हुई थी। <clears throat> देखिए शामिल तो हुई थी, लेकिन ये शुरुआत में नहीं शामिल हुई थी, बाद में शामिल हुई थी, ठीक बात ना। लेकिन यहाँ एक के बात दी गई है <clears throat> तो इसका मतलब इसका क्या उत्तर हो जाएगा, देखिए देखते हैं इसमें एक सेकंड व्याख्या पर आते हैं कि बी वाला उत्तर दे रहा है कि सर कथन और कारण सही तो दोनों है, लेकिन परंतु कारण जो है वो कथन की कोई व्याख्या नहीं दे रहा है। तो कूट के क्वेश्चन समझते रहिएगा, पीसीएस के एग्जाम को तैयारी आप कर रहे हैं या देने जा रहे हैं। तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए यहाँ व्याख्या दी गई है वही सारी तमाम। अगले में लिखा है कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सरदार पटेल या फिर मौलाना अबुल कलाम आजाद। ये भी उत्तर आप सारे लोग मुझे लगता है दे ही ले जाएंगे, क्योंकि ये भी आसान प्रश्न क्या है, आसान इस वजह से, देखिए मैं आसान कहता हूं तो उसका कारण ये नहीं कि ऐसे मजाक है, आसान इस वजह से है चूंकि इससे पहले आप थियरी मेरे साथ पढ़े थे, इस वजह से आपको तैयार है, इसका उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी जी तो पूरी तरह पक्ष में बात कर रहा था, तो ये हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कांग्रेस का अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की थी। आजाद साहब, जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी या जेबी कृपलानी। उत्तर देना है इसका क्या हो जाएगा, बड़ा आसान प्रश्न है, आपको याद होगा 40 से लेकर यानी 1940 से 1946 तक कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो आजाद साहब थे, यानी ठीक बात है ना। तो इसका मतलब इसका उत्तर कौन सा हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा उत्तर आनी रा, राइट ऑप्शन, ठीक बात है ना। यहाँ देखिए व्याख्या, यानी 40 से 42 में आ रहा है क्रिप्स मिशन और 45 में आ रहा है वेवेल प्लान, तो याद करे रहिएगा। और जबकि 40 से 46 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे कौन, आजाद साहब, तो इसका मतलब दोनों से इन्होंने वार्ताएं की थी। अगले क्वेश्चन में कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, नेहरू जी, जेबी कृपलानी, अबुल कलाम आजाद या फिर सरोजनी नायडू। मैंने कहा किसी भी तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, घुमाने घुमा घुमा के आपसे इस तरह से कि आप किसी तरह से ना बता पाएं, लेकिन मुझे लगता है अगर मेरे साथ आप इतनी देर सेशन में पढ़े हैं तो आप सारे लोग इसका उत्तर दे भी ले जाएंगे। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा सर सी वाला ऑप्शन, मौलाना अबुल कलाम आजाद के विषय में, तो यही हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन। देखिए यहाँ व्याख्या दी गई है तमाम सारी इन्हीं के विषय में। चलिए बहुत बढ़िया साथियों, तो ये कुछ आज के लिए जो है, आज के टॉपिक से, आज के सेशन से ये टॉपिक था कैबिनेट मिशन योजना के विषय में 1946 के विषय में। आप सारे लोग इतनी देर तक मेरे साथ नियमित रूप से शामिल रहे, ये बहुत अच्छी बात है। मैं देख रहा हूँ कई साथी ऐसे हैं जो इस समय शादी ब्याह में जुटे हुए हैं, जो कि सेशन से लाइव मोड पे नहीं देख पाते। मैंने कहा अगर लाइव मोड पे नहीं देख पाते हैं तो आप क्या करा करिए, ऑफलाइन मोड पर आप उसको, यानी ऑफलाइन का अर्थ हो गया यानी आप सेशन के बाद में आप उसको देखा करिए, ठीक बात है ना। लेकिन देखने के बाद अपना कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर दिया करिए, तो पता चल जाएगा कि हाँ वाकई आपने सेशन को छोड़ा नहीं है। नहीं तो मेरे ध्यान में क्या होगा, जितने लोग लाइव चैट में रहेंगे मुझे लगेगा केवल उतने लोग ही इसको देखे हैं। देखने के बाद आप क्या करा करिए, आपकी प्रतिक्रिया सबसे मस्ट हो जाती है। साथियों डालते हैं आज का क्वेश्चन ऑफ द डे, तो बिना समय बर्बाद किए डालिए। तो क्वेश्चन, एक सेकंड भाई, Question of the day. तो आज का क्वेश्चन हो गया आपका कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन आपको बताना है कब आया। दूसरा प्रश्न आपको अध्यक्ष और प्लस सदस्य, आपको ये दोनों बातें बतानी है, कौन अध्यक्ष था और कितने सदस्य थे कैबिनेट मिशन में। ठीक बात है ना, याद करे रहिएगा, इसका उत्तर आपको देना है कमेंट सेक्शन में, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए। बाकी मैंने कहा ठीक बात है, बाकी मैंने कहा इसी तरह से आज उनतालीसवां लेक्चर हो गया है, कल चालीसवां लेक्चर हो गया है। अब भी मैंने कहा जो लोग हल्के में ले रहे होंगे आपके सेशन को, आपके पढ़ने को, आप उनसे बता दीजिएगा कि मैं अपने आप को बताइएगा आप नियमित विद्यार्थी हैं किस सेशन के, यानी आपने नियमित चालीस के चालीसों सेशन लिखा है, देखा है, और जिसने चालीस के चालीस देखा है, मैंने कहा बड़े बहादुर विद्यार्थियों में और बड़ी अच्छी, आपको किसी और की प्रोत्साहन की आवश्यकता नहीं है, आप केवल ये देखेंगे वीडियो खुद ही जान जाएंगे, आपके कमेंट्स बता देंगे कि सर पहले वाले वीडियो में भी मैं आपके साथ था और आज लास्ट का या आज इतिहास का लास्ट हो रहा है तब भी मैं आपके साथ हूं। ठीक बात ना, यही आपका मोटिवेशन होगा, यही अपना भी मोटिवेशन होगा। ठीक बात ना। बाकी साथियों आप सब ने इतना सहयोग किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट सेक्शन में इसके बाद अपने प्रश्न का, इस प्रश्न पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए और अपने अपने शॉर्ट नोट्स सेंड करिए मुझे व्हाट्सएप नंबर पर मेरे। आप सारे लोग नंबर जानते हैं, आठ नौ सत्तावन छियासी पैंसठ इकतीस। ठीक बात है ना। इसी पर आपको क्या करना है, आपको अपना नोट्स सेंड करना है, ठीक है ना। चलिए, बाकी आपने इतना सहयोग किया, आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि, वंदे मातरम।